बारिश के मौसम में पोटैटो स्टिक हो जाए तो क्या बात है। वही टेस्ट जैसे होता है ना french fries में, उसी तरह का टेस्ट है, कोई डिफरेंस नहीं है। बस इसे बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। खाने में इतना लाजवाब, एक बार बना के देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाला है इसे बनाने में। बिल्कुल इजी है बनाने में, कोई दिक्कत नहीं होगी इसे बनाने में। यूँ चुटकियों बजाते आपका पोटैटो स्टिक बनकर तैयार हो जाएगा। देखने में देख सकते हैं आप कितना टेस्टी लग रहा है ना, कर रहा है ना मन खाने का। इतना क्रिस्पी, बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल मखमल जैसा सॉफ्ट। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं बनाना, जिसके लिए हमने पटेटो लिए। आप देख सक-, देख सकते हैं पाँच से छः हमने पटेटो लिए इसके लिए, नॉर्मल साइज़ के, जिसे हमने बॉईल करके रख दिया है। ध्यान रखना है फ्रेंड, जब भी आप इसे बॉईल करेंगे ना, बिल्कुल भी ज़्यादा बॉईल नहीं करना, बस हल्का ही बॉईल करना है। आप देख सकते हैं प्रेस करके एकदम से टूट नहीं रहा है हमारा आलू। हम काफ़ी ज़्यादा प्रेस करें तब जाके टूट रहा है, यानी कि हमने इतना ही बॉईल करा है। अगर आप ज़्यादा बॉईल करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा गीला गीला सा हो जाएगा, इसलिए हमने कम ही बॉईल करना है इसे। अब हमने क्या करना है, एक बड़ा बाउल ले लिया है। आप कोई भी बर्तन, थाली, परात कुछ भी लीजिए। हमने क्या करा है, कद्दूकस ले लिया है। ज़रूरी नहीं आपको कद्दूकस लेना है, आप मथनी से किसी भी चीज़ से इसे क्रश कर देंगे, यानी कि इसका हमने आटे की तरह बना देना है। जैसे आटा होता है ना, बस उस तरह से हमने इसे बना देना है। ये हो गया है। आप चाहे तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं या फिर लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। आपको पता है फ्रेंड्स, श्राद्ध चल रही है इसलिए हम लहसुन नहीं खा रहे हैं। तो हम इसमें क्या करेंगे, सिर्फ अदरक का क्रश कर कर डालेंगे। आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। हमने कद्दूकस से क्रश कर कर इसमें डाल दिया है। इस तरह से हमने इसे भी डाल दिया है। अब हमने क्या करा है, इसमें चिली फ्लेक्स लिया है। ऑप्शनल है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं आपको चिली फ्लेक्स लेना है। जो भी फ्लेवर का आपको पसंद है उस फ्लेवर का आप बना सकते हैं। वैसे तो पोटैटो स्टिक लाइट फ्लेवर में ही अच्छे लगते हैं। और थोड़ा सा हमने एक चम्मच करीबन इसमें नमक ले लिया है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा हमने एक चुटकी हल्दी ले लिया है। और हमने थोड़ा सा इसमें आलू चाट मसाला ले लिया है और थोड़ी सी धनिया। और आप चाहे तो फ्रेंड्स इसमें हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे तो हम इसे बिल्कुल स्किप करेंगे। हमने क्या करा है, थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी ले ली, हाथ से अच्छे से क्रश कर इसमें डाल देंगे। और हमने दो चम्मच करीबन ले लिया है बटर। आप चाहे तो इसकी जगह चीज़ भी ले सकते हैं। बटर से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। जैसे चीज़ बॉल होते हैं ना, चीज़ बॉल खाई होगी फ्रेंड्स, उसी तरह का टेस्ट आता है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें डालेंगे हम तीन से चार चम्मच अरारोट, ज़्यादा नहीं डालेंगे, पहले चार चम्मच हमने इसमें अरारोट डाला है। इतना डालना है कि अच्छी सी बाइंडिंग हो जाए इसमें आलू के साथ, अच्छी सी बाइंडिंग है, जैसे आटा का डोल बनता है ना, बस उस तरह का बनना चाहिए। आपकी पेड़ियाँ अच्छे से बन जाए, इतना ही डालना है इसमें। अगर आपके आलू में ज़्यादा नमी है तो अरारोट ज़्यादा लगेगा इसमें, इसीलिए हमने पहले कहा है ज़्यादा आलू को बॉयल नहीं करना है।
अगर आप इसमें ज़्यादा अरारोट डाल देंगे, गीला आलू हो गया तो अरारोट का ही टेस्ट आएगा इसमें, आलू का टेस्ट नहीं आएगा। इसलिए हम पहले कह रहे हैं आलू को ज़्यादा बॉयल नहीं करना, ज़्यादा गीला गीला नहीं होना चाहिए आलू, इस तरह ड्राई ड्राई होना चाहिए। अब थोड़ा सा और कमी लग रही है इसमें, हमने क्या करा है, दो चम्मच और इसमें अरारोट डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। इसमें एक अच्छा सा डोल बना देना है हमें इसका। इस तरह से आप देख सकते हैं फ्रेंड, अच्छा सा डोल बन गया है। अब हमने क्या करा है फ्रेंड्स, हमारे पास थोड़ा सा चिप्स बचे थे, आपके पास कोई से भी चिप्स हो आप इसमें डाल सकते हैं। हमने हाथ से थोड़ा सा क्रश कर कर डाल दी है, थोड़ा सा और डिफरेंट टेस्ट लाने के लिए इसमें चिप्स भी डाल सकते हैं, जो आपका मन पसंद हो, कुछ भी फ्लेवर। या नमकीन होगी ना, भुजिया होगी, उसे मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर कर उसका चूरा भी डाल सकते हैं इसमें, उससे भी अच्छा बनता है। उसे हमने एक तरफ रख दिया और गैस पे चढ़ा दी हमने कढ़ाई। फ्रेंड्स जब भी ध्यान रखें, कढ़ाई आप रखें तो बड़ी कढ़ाई में बनाएं, बड़ी कढ़ाई में अच्छे से बनती है स्टिक्स, अच्छे से उन्हें जगह मिल जाती है खुलने के लिए। अब हमने क्या करा है, हमारा वहाँ पे ऑयल गर्म हो रहा है तो हमने यहाँ पे इसे अच्छे से डोल को तैयार कर देते। तैयार हो गया है हमारा डोल। नीचे हमने अरारोट का आटा लगा दिया है ताकि ये बिल्कुल भी चिपके ना और अच्छे से हमारी स्टिक निकल जाए। हाथ से इसे प्रेस करते हुए निकाल कर देंगे और इसे हल्के हाथों से बेलेंगे, बिल्कुल भारी हाथों से नहीं बेलना, हल्के हाथों से बेलेंगे। इस तरह से उठाते हुए जो किनारे किनारे क्रस से हो रहे हैं ना, ये कोई दिक्कत की बात नहीं, हमें इसकी कटिंग करनी, इसे हम एक तरफ कर देंगे बस इस तरह से। जिस तरह से फ्रेंड्स आप मटर बनाते हैं ना, बस उस तरह से बनाना है हमें। थोड़ा मटर के लिए हम पतला बेलते हैं, इसे थोड़ा मोटा ही बेलेंगे हम। इस तरह से चारों तरफ से इक्वल कर देंगे हम, ताकि हमारी अच्छी सी स्टिक बनकर तैयार हो जाए। बिल्कुल आसान है फ्रेंड्स बनाना। आपके घर में मेहमान आए, बच्चों के लिए जब आपका मन करे खाने का, आसानी से बना सकते हैं। कोई भी टाइम नहीं लगेगा इसे बनाने में, बिल्कुल इजी बन जाएगा और उसे हम फिर दोबारा यूज़ कर सकते हैं जो बचा हुआ आटा है। देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितनी है, इतना ही मोटा हमें बेलना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे नहीं तो टूट जाएगा। इतना ही इसके लिए पर्याप्त है। अब हम क्या करेंगे, इसकी स्लाइस बना लेंगे। जितनी बड़ी आपको potato stick चाहिए ना, उतनी बड़ी बना सकते हैं। हमने तो काफ़ी सारी बड़ी बड़ी बनाई है। ये देखने में भी सुंदर लगती है और बच्चों को तो पता है देखने में कुछ ऐसी चीज़ें कितनी मज़ा आती है उन्हें खाने में। अब इसे हम क्या करेंगे, तुरंत कढ़ाई में डाल देंगे। ध्यान रखना फ्रेंड्स, तेल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए, हल्का नहीं, अच्छा गर्म तेल चाहिए जिससे अच्छे से फूल जाए। और फ्रेंड्स एक और बात, इसे बिल्कुल भी बीच में नहीं छेड़ना जब तक कि उठ के अपना आप ऊपर ना आ जाए और तेल इसका जो बबल्स आ रहे हैं ना इसमें ख़त्म ना हो जाए। अगर आप इसे बीच में छेड़ेंगे ना, ये टूट जाएगी, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है। अभी हमें काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट लग रही है, अभी हम इसे नहीं छेड़ते, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, छेड़ेंगे तो टूट जाएगी। हम दोबारा छेड़ेंगे इसे। यहाँ पे हमने फिर से इस आटे को, डोल को बना के तैयार कर दिया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब ये हो गया है ना, इसका कलर भी चेंज हो गया। अब इसे हम पलटा सकते हैं। वैसे तो काफ़ी अच्छे से सिक गई है, बस हल्का सा कलर चेंज करना है, गोल्डन ब्राउन कलर हल्का सा, आप देख सकते हैं इस तरह से।
अच्छे से सीख गई है, आपको देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसके बबल्स भी ख़त्म हो गए हैं। जो ऑयल में बबल्स आ रहे थे ना, वो भी ख़त्म हो गए। इसे हम क्या करेंगे, इसे हम निकाल देते हैं तेल से। देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं फ्रेंड्स। कोई कह सकता है हमने इसे घर में बनाया, लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट वाले। इस तरह ही आपको सारे बनाने हैं। ये भी हो गया है। आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, मेयोनीज़ के साथ, सॉस के साथ, जिसके साथ मना करे खाने का उसके साथ खा सकते हैं। आप चाहे तो ऊपर से इसमें चाट मसाला भी छिड़क सकते हैं, उससे भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। कैसी लगी आपको फ्रेंड्स हमारी ये रेसिपी? अगर पसंद आए तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें फ्रेंड्स, और हमारी वीडियो को Like और Share ज़रूर करें अपने फ्रेंड सर्कल में। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर करें, ताकि हम आने वाले समय में आपके लिए ऐसी नई वीडियो लाते रहें। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स आपको हम ऐसी ही एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.